हेलो एवरीवन, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मुझे Windows 11 का Official Update यहाँ पे मिल चुका है और ये जो Official Update मुझे मिला है वो है डेवलपर वर्जन का Windows 11। तो आप लोगों को भी Windows 11 मिल सकता है, तो उसके लिए कुछ स्टेप्स आप लोगों को फॉलो करना होगा जो कि इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ। तो बने रहिए मेरे वीडियो में लास्ट तक और जानिए कि कैसे हम लोग Windows 11 को डाउनलोड कर सकते हैं ऑफिशियली या अपडेट कर सकते हैं ऑफिशियली। तो उसका अपडेट पाने के लिए हम लोगों को सबसे पहले सर्च बार में आके हम लोगों को लिखना होगा विंडोज़ अपडेट सेटिंग्स। ठीक है, विंडोज़ अपडेट सेटिंग्स लिखने के बाद हम लोगों को सिंपली विंडोज़ अपडेट सेटिंग्स के ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद एक नया वाला विंडो ओपन होगा। यहाँ पे देखिए मैं अभी क्लिक करूँगा विंडोज़ अपडेट सेटिंग्स के ऊपर, मैंने क्लिक कर दिया और नया वाला विंडो है यहाँ पे, ये ओपन हो गया। तो ये ओपन होते ही आप लोग देख सकते हैं कि जो नीचे वाला जो पोर्शन है लेफ्ट साइड का, वहाँ पे लिखा है विंडोज़ इनसाइडर प्रोग्राम। तो वहाँ पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही राइट साइड में विंडोज़ इनसाइडर प्रोग्राम के नीचे एक ऑप्शन अवेलेबल होगा गेट स्टार्टेड करके। तो गेट स्टार्टेड करने से पहले हम ये चेक कर लेंगे कि मेरा जो पीसी है वो इंटरनेट से कनेक्टेड है या नहीं। अगर आप लोगों के पास इंटरनेट नहीं है तो ये प्रोसेस आप लोग नहीं कर पाओगे, तो इसीलिए प्लीज़ ये प्रोसेस चालू करने से पहले इंटरनेट कनेक्शन है या नहीं अपने अपने पीसी में कनेक्टेड वो चेक कर लेना। चेक करने के बाद गेट स्टार्टेड में क्लिक कर दिया हूँ मैंने। यहाँ पे देख सकते हैं कि रजिस्टर करके एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो उसमें मैं क्लिक करूँगा। ठीक है, क्लिक करने के बाद sign up and I agree करके यहाँ पे टिक करके सबमिट कर दूंगा। यहाँ पे ये ऑप्शन क्यों अवेलेबल हुआ मेरे को, क्योंकि मेरा जो पीसी है वो पहले से ही माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट से लॉगिन है। अगर आप लोगों का पीसी माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से लॉगिन नहीं है तो यहाँ पे लिंक एंड अकाउंट करके ऑप्शन आएगा स्विच अकाउंट के पास पास ही। ठीक है, तो स्विच अकाउंट भी आ सकता है और लिंक एंड अकाउंट भी आ सकता है यहाँ पे। ठीक है, अगर आप लोगों के पास कोई भी माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट नहीं है तो आप लोग यहाँ पे स्विच अकाउंट करके यहाँ पे आप लोग एक ईमेल आईडी बना सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं जो पहला वाला ऑप्शन है जो एग्जिस्टिंग करता है मेरा ईमेल वो यहाँ पे शो कर रहा है और सेकंड में यूज़ ए डिफरेंट अकाउंट करके दिखा रहा है। तो सेकंड वाले ऑप्शन में क्लिक करके कंटिन्यू कर देना और कंटिन्यू करने के बाद आप लोग देख पाएंगे कि यहाँ पे ईमेल आईडी यहाँ पे पूछे जाएगा और उसके ठीक नीचे नो अकाउंट करके एक क्वेश्चन मार्क है, उसके ठीक बगल में क्रिएट वन करके एक ऑप्शन है, तो उसमें आप लोग क्लिक करेंगे तो वहाँ से भी आप लोग आ, ये जो अकाउंट है माइक्रोसॉफ्ट का यहाँ पे बना सकते हैं।
तो ये एक बार बना लीजिएगा। तो बनाने के बाद ऑटोमेटिक यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। लॉगिन होने के बाद मैंने जैसे दिखाया वैसे ही आप लोगों को दिखा सकता है, या तो फिर फिर से लिंक एंड अकाउंट भी दिखा सकता है। लिंक एंड अकाउंट में भी सेम ही प्रोसेस है क्रिएट अकाउंट बनाने का, जैसे मैंने अभी दिखाया। ठीक है, अभी दिखा रहा हूँ कि अभी फिर से मैं गेट स्टार्टेड में क्लिक करूँगा, अभी मुझे लिंक एंड अकाउंट का एक ऑप्शन अवेलेबल हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए लिंक एंड अकाउंट का ऑप्शन अवेलेबल हो चुका है। मैं क्लिक कर दूंगा और जो मेरा एग्जिस्टिंग अकाउंट है वो क्लिक करके कंटिन्यू कर दूंगा। ठीक है, आप लोग भी बनाने के बाद कुछ वैसा ही आप लोगों को दिखेगा। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे तीनों ऑप्शन दिखाई दे रहा है। तीनों ऑप्शन में मैं चूज़ करूँगा डेवलपर चैनल को, क्योंकि ये डेवलपर चैनल में चूज़ करूँगा तो मुझे Windows 11 का जो अपडेट है वो सबसे पहले तुरंत ही मिल जाएगा। अगर आप बीटा चैनल करोगे तो आप लोगों को अपडेट मिलने में थोड़ा बहुत देर हो जाएगा। तो ये करने के बाद रिस्टार्ट नाउ पे क्लिक कर देना और रिस्टार्ट नाउ के क्लिक करने के बाद आप लोगों का जो पीसी है या लैपटॉप है वो रिस्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे रिस्टार्ट होने के बाद आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पे चेक करना है फिर से विंडोज़ अपडेट सेटिंग्स। ठीक है, विंडोज़ अपडेट सेटिंग्स में जाना है, सर्च बार में लिख के, और क्लिक करने के बाद आप लोगों को फिर से चेक करना है कि कोई अपडेट आया है या नहीं आया है। तो मेरे यहाँ पे 10 मिनट के अंदर मुझे Windows 11 का अपडेट यहाँ पे मिल गया था। मैंने ये देखा है कि किसी किसी यूज़र को एक या दो दिन भी लग गया ये अपडेट मिलने में। तो मैं यहाँ पे ये रिक्वेस्ट करूँगा, अपडेट ज़रूर आएगा, यहाँ पे थोड़ा इंतज़ार कीजिएगा। इंतज़ार करने के बाद फिर से आप लोग चेक कीजिएगा विंडोज़ अपडेट सेटिंग्स में जाके, चेक फॉर अपडेट्स में, तो ज़रूर आप लोगों को Windows 11 का जो Official Update है, जो वर्जन है डेवलपर चैनल का, वो आप लोगों को मिल जाएगा। तो आप लोग भी कुछ इसी तरह मेरा जो स्टेप्स यहाँ पे दिखाया है मैंने, वो फॉलो करके यहाँ पे आप लोग Windows 11 का जो प्रीव्यू वर्जन है वो इंस्टॉल करके इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मैंने चेक करने के बाद मुझे यहाँ पे Windows 11 का जो डाउनलोडिंग प्रोसेस है वो चालू हो गया है। ये डाउनलोडिंग होने में लगभग एक घंटा मुझे लग गया, वो मेरे इंटरनेट की स्पीड के ऊपर डिपेंड करता है। और मुझे यहाँ पे लगभग 4 से 5 जीबी तक यहाँ पे डेटा लग गया था। ठीक है, तो वो पार्ट मैं सेकंड वीडियो में दिखाऊंगा। और इस वीडियो में मैं ये बोलना चाहता हूँ कि Windows 11 को अपडेट या इंस्टॉल करने से पहले, ये अपडेट होने के बाद ही, मतलब कि ये डाउनलोडिंग होने के बाद ही तुरंत इंस्टॉल हो जाएगा। ठीक है, तो इंस्टॉल होने से पहले आप लोगों को एक चीज़ चेक करना है कि आप लोगों का जो पीसी है वो Windows 11 से कंपेटेबल है या नहीं, मतलब कि आप लोगों का जो पीसी या लैपटॉप है वो Windows 11 को सपोर्ट करता है कि नहीं करता है। तो इसके लिए भी मैं दो वीडियोस बना चुका हूँ पहले, तो वो दोनों वीडियोस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, वहाँ पे जा कर के आप लोग डायरेक्टली चेकआउट कर सकते हैं। क्या है, आप लोग यहाँ पे TPM और सिस्टम रिक्वायरमेंट्स चेक नहीं करेंगे तो आप लोगों के पीसी में ये Windows 11 इंस्टॉल नहीं हो पाएगा। तो कृपया करके वो दोनों वीडियोस देख लेना। और एक वीडियोस में मैं ये भी दिखाया हूँ कि TPM को कैसे मैनुअली चेक कर सकते हैं। और एक वीडियो में मैं ये दिखाया हूँ कि TPM मतलब कि सब जो रिक्वायरमेंट्स है वो कैसे हम लोग विंडोज़ का दिया हुआ एक सॉफ्टवेयर को पीसी में या लैपटॉप में इंस्टॉल करके हम लोग ये पूरा का पूरा चेक कर सकते हैं कि हम लोगों का जो पीसी है या लैपटॉप है वो कंपेटेबल है या नहीं। तो कुछ इसी तरह देख सकते हैं कि मेरा जो Windows 11 का प्रीव्यू वर्जन है यहाँ पे डाउनलोडिंग स्टार्ट होना चालू हो गया है। यहाँ पे कुछ परसेंटेज हुआ है डाउनलोड, अभी तो पूरा नहीं हुआ। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं ये दिखाऊंगा कि कैसे हम लोग ये पूरा डाउनलोड कर सकते हैं और इंस्टॉल भी कर सकते हैं। ठीक है, ये डाउनलोड तो ऑटोमेटिक हो जाता है, लेकिन इंस्टॉलेशन का कुछ प्रोसेस होता है। ठीक है, वो भी मैं क्या प्रोसेस है, क्या क्या होता है, पूरा का पूरा एक वीडियो बना के दिखा दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाले नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके।